गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? तो चलिए स्टार्ट करते हैं Hindi subject in class one. तो अभी तक आप लोगों ने चैप्टर <clears throat> फोर्टीन कंप्लीट किया है, आप चैप्टर फिफ्टीन में आ जाइए। Open your page number forty nine, सारे लोग ओपन कर लीजिए। आज आपको मम्मी के विषय में कविता पढ़ना है, ठीक है? तो आप सबको पता है मम्मी कितनी प्यारी हैं, होती हैं, है ना? सबकी मम्मी बहुत प्यारी हैं। और मम्मी, आपकी मम्मी आपको स्टोरी भी सुनाती होंगी, कविता सुनाती होंगी, है ना? कहानियाँ सुनाती हैं, कविता सुनाती हैं, दादा दादी भी सुनाते हैं। तो आज मम्मी आपको इसमें परी लोक की कथा कहानी के बारे में बता रही हैं। तो चलो देखते हैं। और बच्चे को किस तरीके से मनाया जाता है, मतलब जब बच्चे रूठ जाते हैं ना, गुस्सा हो जाते हैं, तो कैसे मम्मी उनको मनाती हैं, ठीक है? तो चलो mummy, put your finger in your book. Parilok की कथा कहानी हंसकर मुझे सुनाती मम्मी। किसकी कहानी? परीलोक की कथा कहानी हंसकर मुझे सुनाती मम्मी। फूलों वाले तितली वाले गाने मुझे सिखाती मम्मी। खीर बने या गरम पकौड़े पहले मुझे खिलाती मम्मी। होमवर्क पूरा कर लूँ तो टॉफ़ी केक दिलाती मम्मी। खीर बने या गरम पकौड़े पहले मुझे खिलाती मम्मी। होमवर्क पूरा कर लूँ तो टॉफ़ी केक दिलाती मम्मी। रूठूँ तो बस बात बनाकर पल में मुझे मनाती मम्मी। बड़ा लाडला तू तो मेरा कहकर मुझे रिझाती मम्मी, है ना? रूठूँ तो बस बात बनाकर पल में मुझे मनाती मम्मी। बड़ा लाडला तू तो मेरा कहकर मुझे रिझाती मम्मी। तो जैसा कि आप लोग को, सारे लोग को पता है, सबकी मम्मी बहुत प्यारी होती हैं और सबको मनाती भी हैं जब आप लोग गुस्सा हो जाते हैं ना। तो पहले आप इसमें शब्दार्थ देख लेते देख लेते हैं, फिर एक्सप्लेन करती हूँ आपको। परीलोक जानते हो? परीलोक मतलब क्या होता है? परियों का घर, है ना। रूठूँ यानी गुस्सा होना, रूठूँ मतलब गुस्सा होना। रिझाती मतलब मनाती, रिझाती मतलब मनाती। होमवर्क गृह कार्य अभ्यास कर, आप आप लोग को दिया जाता है ना होमवर्क, तो आप लोग घर में करते हैं उसे, है ना। लाडला मतलब प्यारा। तो देखते हैं ना, परीलोक की कथा कहानी हंसकर मुझे सुना सबकी। इसमें इस चैप्टर में ये बताया जाता है कि एक बच्चा है जो क्या बोल रहा है, ये देखो यहाँ पे एक है ना बच्चा, वो बोल रहा है कि मुझे माँ मेरी परियों के बारे की कथा कहानी सुनाती हैं और हंसते भी जाती हैं, है ना। उसमें मतलब ऐसी ऐसी बात आती है कि मम्मी को हंसी आती है और मुझे भी हंसाती है। फूले फूलों वाले तितली वाले गाने मुझे सिखाती मम्मी। और फूलों वाले तितली वाले, है ना, फूलों वाले और तितली वाले गाने भी मुझे सिखाती है मम्मी। तितलियों की आप लोग सुने होंगे ना, तितली रानी तितली रानी बड़ी सयानी, है ना? तो वैसे ही मम्मी मुझे भी क्या करती हैं, गाने सिखाती हैं। खीर बने या गरम पकौड़े, घर में कुछ भी नई मतलब चीज़ बन, जब बनती है, चाहे वो खीर हो, चाहे वो गरम पकौड़े हो, पहले, सबसे पहले मुझे खिलाती है मम्मी, है ना? होमवर्क पूरा कर लूँ तो टॉफ़ी केक दिलाती मम्मी। और जब मैं गृह कार्य या होमवर्क पूरा कर लेता हूँ तो मम्मी तो और खुश हो जाती हैं। सारे लोग की मम्मी खुश होती होंगी। जब आप लोग पढ़ते लिखते हैं तो और ज़्यादा आपको डबल प्यार मिलता होगा, मिलता है कि नहीं? और फिर जैसे ही आपका होमवर्क कंप्लीट होता है तब तो फिर पूछो मत, है ना? फिर टॉफ़ी केक दिलाती मम्मी, खुश होके टॉफ़ी दिलाती हैं, केक बनाती हैं, केक देती हैं, है ना? रूठूँ तो बस बात बनाकर पल में मुझे मनाती मम्मी। कभी कभी मुझे गुस्सा आ जाता है कि लोग लगातार पढ़ने बोलते हैं, कहीं जाने नहीं देते हैं, है ना? अभी आप लोग को बीच में क्या हुआ था कि अभी इधर उधर जाना नहीं है, घर में रहो, पढ़ाई करो, तो गुस्सा आ जाता था ना। तो ऐसे ही ये बच्चा बोल रहा है, जब मैं गुस्सा होता हूँ ना तो मेरी माँ मुझे कुछ भी बात बना के, चलो तुमको यहाँ ले जाऊँगी घुमाने, वहाँ ले जाऊँगी, तुम्हारे लिए कुछ अच्छा बनाती हूँ, और कुछ भी ऐसे करके बात बना के मुझे मना लेती है। पल में मुझे मनाती मम्मी, बड़ा लाडला तू तो मेरा कहकर मुझे रिझाती मम्मी। और क्या बोलती हैं, तू तो मेरा प्यारा बच्चा है। और मुझे इस तरीके से मम्मी जब मैं गुस्सा होता हूँ तो मम्मी मुझे मना लेती है। तो सबकी मम्मी ऐसी करती है ना, जब आप लोग पढ़ाई लिखाई करते हैं तो आपको बहुत प्यार करती होगी मम्मी, और जब आप लोग बहुत बदमाशी करते हैं ना तो गुस्सा आ जाता है, तो हम लोग भी कभी कभी आप लोग को चिल्ला देते हैं, तो आप लोग थोड़े से बात में गुस्सा हो जाते हो, है ना? फिर हम ही लोग मनाते हैं आपको, मनाते हैं ना। तो इस चैप्टर में यही बताया गया है। परी लोग के बारे में भी मम्मी बताती होंगी कि एक परियों का देश होता है, वहाँ सुंदर सुंदर सी परियाँ होती हैं, फिर परी लोग बहुत अच्छी होती हैं, सबकी क्या करती हैं, हेल्प करती हैं। इस तरीके से मम्मी कहानी भी बताती है ना। तो आज के लिए इतना काफ़ी था स्टूडेंट्स। तो और आगे आप लोग ये मैं होमवर्क जो दूँगी आप उसे नोट डाउन करेंगे, और जो होमवर्क सॉरी जो क्वेश्चन आंसर मैं आपको सेंड करूँगी आप उसे भी नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। तो आज के लिए काफ़ी था स्टूडेंट्स, बाय स्टूडेंट्स।